नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel R K Yojana पर। एक और नया ताज़ा अपडेट, लेटेस्ट न्यूज़ आप सभी पेंशन धारकों के लिए लेकर हाजिर हो चुके हैं। पेंशनर्स के लिए एक बुरी खबर निकल कर आ रही है। इन पेंशन लाभार्थियों की रोक ली गई है पेंशन, और इसके पीछे क्या बड़ा कारण है जो सामने आया है, वह कारण हम आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने जा रहे हैं। प्रूफ के साथ सभी जानकारी आपको अपडेट करने जा रहे हैं। यदि आप भी एक दिव्यांग, विधवा, वृद्धावस्था या तलाकशुदा या कुष्ठ अवस्था में से कोई भी आप एक पेंशन लाभार्थी हैं, सरकार से पेंशन का लाभ ले रहे हैं, आज की यह खबर, यह जानकारी आपके लिए ही है। वीडियो की शुरुआत करने से पहले हमारा आपसे निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जो हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन है वह सबसे पहले आपको प्राप्त हो और आप सबसे पहले ही उसका लाभ उठा सकें। चलिए वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं। बैकग्राउंड वॉइस के लिए हम आपसे माफ़ी चाहेंगे। अब देखिए, हम आपको ऑनलाइन सभी जानकारी स्टेप बाय स्टेप देने जा रहे हैं। इस वीडियो के माध्यम से आप ये भी सीख पाएंगे कि आप अपना ऑनलाइन Pension Payment Status कैसे चेक कर सकते हैं और ये मालूम कर सकते हैं कि कहीं जो आपकी पेंशन है वह तो नहीं रोक ली गई है। अब कैसे चेक किया जाता है, सबसे पहले चेक करने के लिए आपको अपने मोबाइल फ़ोन में गूगल क्रोम ब्राउज़र को ओपन करना है। ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको लिखना है ई लाभार्थी, E L A B H A R T H I, इतना आपको लिखना है और ये लिखकर आपको सर्च करना है ई लाभार्थी। अब जैसे हमने लिखकर सर्च किया, देखिए यहाँ पर ई लाभार्थी लिखा आ चुका है। इस पर आपको क्लिक करना है। यह एक ऑफिशियल वेबसाइट है। अब यहाँ पर आने के बाद देखिए यहाँ पर आपको लिखा मिलेगा, ये रहा लिंक वन। इसमें देखिए यहाँ पर ये लिखा मिलेगा आपको लिंक वन में four block district department login, इस पर आपको क्लिक करना है पहले वाले पर। जी हाँ, इस पर यहाँ पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का पेज जो है वह ओपन हो जाएगा। कभी-कभी वेबसाइट जो है लेट काम करती है तो थोड़ा आपको इंतज़ार कर लेना है यदि आपके सामने ये वेबसाइट ओपन नहीं होती। अब देखिए हमारे सामने ओपन हो चुकी है। अब देखिए साफ तौर पर यहाँ पर ये अपडेट किया जा रहा है देखिए यहाँ पर जैसे हम ख़त्म होता है हमको दोबारा से सभी जानकारी अपडेट करेंगे। देखिए इसमें यहाँ पर लिखा है, वैसे लाभार्थी जिनका जीवन प्रमाणीकरण आधार में दर्ज नाम से किया गया है और आधार के नाम तथा लाभार्थी के नाम 50% से ज़्यादा अंतर पाया गया है, वैसे लाभार्थी को जल्द से जल्द ब्लॉक लॉगिन तथा जिला लॉगिन से सत्यापित अस्वीकार कर ले ताकि उनके आधार से भुगतान हो सके। ऐसा नहीं करने पर उनका pension रोका जा सकता है। और जो तारीख है यहाँ पर ये तारीख अपडेट की गई है, तो इस तारीख आप ये तारीख देखिए यहाँ पर आपने। तो चलिए देखिए ये शुरू हो चुका है, तो हम इसको आपको पढ़कर बताते हैं। देखिए दोस्तों यहाँ पर लिखा चुका है, जिनका भी आधार किसी भी बैंक खाते से सीडेड नहीं है वो बैंक से संपर्क करें, क्योंकि आधार सीडिंग और खाते से आधार लिंक अलग चीज़ें हैं। जिनका भी अकाउंट आधार यानी कि अकाउंट आधार के साथ सीडिंग नहीं है उनका पैसा रुक सकता है। ये तारीख यहाँ देख सकते हैं। वैसे लाभार्थी जिन जीवन प्रमाणीकरण आधार में दर्ज नाम से किया गया है और आधार के नाम तथा लाभार्थी के नाम 50% से ज़्यादा का अंतर पाया गया है, वैसे लाभार्थी को जल्द से जल्द ब्लॉक लॉगिन तथा जिला लॉगिन से सत्यापित अस्वीकार कर ले ताकि उनके आधार से भुगतान हो सके। ऐसा नहीं करने पे उनका पेमेंट जो pension राशि है वह रोका जा सकता है। तो ये तो जो अपडेट है आपने वेबसाइट पर पढ़ लिया है। अब देखिए यहाँ पर हम आपको प्रूफ के साथ जानकारी देने जा रहे हैं कि और अन्य क्या कारण हो सकते हैं किस वजह से पेमेंट रोक ली जाती है। अब देखिए यहाँ पर ये लिखा है पेमेंट रिपोर्ट लिखा हुआ है, हम यहाँ पर क्लिक कर लेते हैं पेमेंट रिपोर्ट पर। क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पर तीन ऑप्शन नज़र आ रहे होंगे। पहला है पी आर वन जिसमें लिखा है चेक बेनिफिशरी Payment Status, दूसरा है बेनिफिशरी स्टेटस लिस्ट और तीसरा है पी आर थर्ड में बेनिफिशरी आधार सीडिंग सर्च। तो जो पहले वाला है आपको इस पर क्लिक करना है पी आर वन पर, ये रहा, ये पहले वाले पर हम क्लिक कर लेते हैं। क्लिक हमने किया, हमारे सामने इस तरह का पेज ओपन हो चुका है। अब देखिए यहाँ पर लिखा आ चुका है फाइनें-, फाइनेंशियल ईयर। यहाँ पर क्लिक करके आपको जो फाइनेंशियल ईयर है लेटेस्ट है 2024-25, यहाँ पर क्लिक करके हम इसका चुनाव कर लेते हैं। चुनाव हमने कर लिया। अब देखिए चुनाव होने के बाद यहाँ पर आपको लिखा मिलेगा बेनिफिशरी आईडी, इस पर देखिए यहाँ पर आपको क्लिक करना है। तीन ऑप्शन ओपन हो चुके हैं, पहला है बेनिफिशरी आईडी, दूसरा है अकाउंट नंबर, तीसरा है आधार नंबर। जिससे आप देखना चाहें उसका आप चुनाव कर लीजिए। हम देखना चाहते हैं बेनिफिशरी आईडी से, तो हम यहाँ पर इसको ऐसे ही रहने देते हैं और जो हमारा बेनिफिशरी आईडी नंबर है इस बॉक्स में दर्ज कर लेते हैं और सर्च के आइकन पर हम क्लिक करेंगे। इसी प्रकार से आपको भी क्लिक करना है। देखिए यहाँ पर हमने अपना बेनिफिशरी आईडी नंबर दर्ज किया है, जिसे आप pension का रजिस्ट्रेशन संख्या भी बोल सकते हैं। ये रहा सर्च का आइकन, हम इस पर क्लिक कर देते हैं।
अब जैसे हमने क्लिक किया, हमारे सामने इस तरह का पेज ओपन हो चुका है। जो बेनिफिशियरी आईडी नंबर हमने सर्च किया था यहाँ पर आ चुका है। और सबसे पहले देखिए क्रम संख्या, यहाँ पर ज़िले का नाम, यहाँ पर ब्लॉक का नाम, पंचायत का नाम, ग्राम या वार्ड का नाम, योजना का नाम। यहाँ पर आप देख सकते हैं oldage pension लिखा हुआ है, देख रहे हैं ओल्ड एज यानी कि वृद्धावस्था pension. अब यहाँ पर ये लाभार्थी संख्या है और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये लाभार्थी का नाम है, यहाँ पर पिताजी का नाम है, जन्मतिथि दी गई है और यहाँ पर खाता संख्या है। लाभार्थी की वर्तमान स्थिति क्या लिखा चुका है, भुगतान किया जा चुका है, ये पहला भुगतान इनका हो चुका है। अब यहाँ पर देखिए लाभार्थी का जीवन प्रमाणित यानी कि प्रमाणीकरण स्थिति क्या बताता है, इसमें देखिए साफ तौर पर लिखा है, ध्यान से आपको समझना है। लाभार्थी का जीवन प्रमाणीकरण सत्यापित नहीं हुआ है। यहाँ पर आप ये कारण देख सकते हैं, साफ तौर पर बताया गया है। क्या कारण है, लाभार्थी का जो जीवन प्रमाणीकरण है वह सत्यापित नहीं हुआ है, जिस वजह से इनकी pension को रोक लिया गया है, बैंक खाते में pension को ट्रांसफ़र नहीं किया गया। अब देखिए दो यहाँ पर हमने आपको प्रूफ के साथ जानकारी दी। पहला जो हेडलाइंस अपडेट हो रही थी तो वह हमने आपको बढ़ाई समझाया और यहाँ पर लॉगिन करके हमने आपको भी दिखा दिया है कि कैसे आप अपना Pension Payment Status देख सकते हैं और आपका जीवन प्रमाणीकरण सत्यापित है या नहीं है वह भी यहाँ से ही आप चेक कर सकते हैं। यदि सत्यापित नहीं है तो कहाँ पर आपको जाना है, किस प्रकार से करा सकते हैं, ये भी हमने आपको जानकारी दे दी है। अब किस राज्य के बारे में ये जानकारी है, दिव्यांग, विधवा, वृद्धावस्था, कुष्ठ अवस्था, तलाकशुदा लाभार्थियों के लिए, तो देखिए इसी में ही यहाँ पर हम आपको बता देते हैं। अब देखिए यहाँ पर लिखा है बिहार सरकार, लिखा हुआ है बिहार सरकार, यानी कि बिहार राज्य के अधीन आने वाले जितने भी दिव्यांग, विधवा, वृद्धावस्था, कुष्ठ अवस्था, तलाकशुदा pension धारक है, क्या उनका जीवन प्रमाणीकरण सत्यापित हो चुका है या और कोई अन्य प्रॉब्लम है, तो यहाँ पर इसी प्रकार से वह अपना लॉगिन करके चेक कर सकते हैं, देख सकते हैं। आज की जानकारी में बस इतना ही। यदि आपको हमारी दी हुई जानकारी पसंद आई तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा। आपके एक लाइक से हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है। लास्ट में हम निवेदन यही करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें। अब हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।